Hello students, welcome to the class. So in today's class we will be dealing with the very important case, Supreme Court का बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट आज हम डिस्कस करेंगे। और आज का केस जो है this is about Indira Gandhi, Indira Gandhi versus Raj Narain का ये वाला केस है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस है बेटा ये वाला, ठीक है। और इस केस को समझने के लिए हमें बैकग्राउंड को समझना पड़ेगा। तो बात 1971 की है, 1971 की बात है, जब हमारे देश में पांचवी लोकसभा के चुनाव हो रहे थे। तो जब पांचवी लोकसभा के चुनाव हो रहे थे तो Indira Gandhi रायबरेली से चुनाव लड़ रही थी। तो Indira Gandhi के खिलाफ राम मनोहर लोहिया की जो एसएसपी पार्टी थी, तो उसके एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर Raj Narain Indira Gandhi के खिलाफ चुनाव लड़ रहे थे। Raj Narain भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल पर्सनैलिटी थे उस समय की। ये एक फ्रीडम फाइटर थे और इनका बहुत नाम था Raj Narain जी का भी। तो Raj Narain को ये लगता था इनको कि ये Indira Gandhi को इस चुनाव में हरा देंगे, and he was extremely confident of his victory. And चुनाव के नतीजे आए, चुनाव के नतीजों ने पूरे देश को हैरान कर दिया। Indira Gandhi की पॉलिटिकल पार्टी जो कांग्रेस पार्टी थी उसने तीन सौ बावन सीटें जीती बेटा, 518 सीट्स के ऊपर चुनाव हुआ था। तो लगभग 40-45% इनको वोटिंग प्रतिशत मिला पूरे साल में, पूरे देश में, और Indira Gandhi चुनाव जीत गई। Raj Narain चुनाव हार गए। Raj Narain बहुत आहत हुए, उनको बहुत परेशानी हुई क्योंकि उनको लगता था कि वो तो बहुत ही बड़े ह्यूज मार्जिन से जीतने वाले हैं, बट हुआ इसका बिल्कुल उलट हुआ और वो बहुत बड़े मार्जिन से हार गए। जब Raj Narain हार गए तो उन्होंने Allahabad High Court में याचिका दाखिल करी, पिटीशन फाइल करा उन्होंने, और उन्होंने जो उस समय की प्रधानमंत्री थी Indira Gandhi, तो उनके अगेंस्ट इन्होंने चैलेंज कर दिया कि Indira Gandhi ने जो भी चुनाव जीते हैं ये बेसिकली बहुत सारी माल प्रैक्टिसेस करके इन्होंने चुनाव जीता है। और माल प्रैक्टिसेस में उन्होंने बोला कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 का वायलेशन करा है उन्होंने, बहुत सारे वायलेशंस करे हैं इन्होंने कहा Indira Gandhi ने। किन किन वायलेशंस का बेटा इन्होंने बोला? सबसे पहला इन्होंने जो वायलेशन बोला वो यही था कि Indira Gandhi जी ने बहुत सारे पैसे खर्च करिए हैं, ज़्यादा पैसे खर्च कर दिए हैं, जितने उनको मतलब अलाउड थे लीगली उससे ज़्यादा पैसे खर्च करे हैं, सरकारी मशीनरी का बहुत ज़्यादा मिसयूज़ करा है, सरकारी अफसरों का इस्तेमाल करा है। कुछ कुछ ऑफिसर्स का नाम भी बताया Raj Narain ने कि इस ऑफिसर ने इनको मदद करा, इस ऑफिसर ने मदद करा, यहाँ पे सरकारी बिजली का इस्तेमाल करा इन्होंने, यहाँ पे सरकारी स्कूलों का इस्तेमाल करा अपनी कंपेनिंग करने के लिए। तो इस चीज़ को चैलेंज करा गया, Allahabad High Court में चैलेंज हुआ।
और Indira Gandhi ने ज़िंदगी में कभी सोचा भी नहीं होगा कि इस तरह का वर्डिक्ट उनके खिलाफ आ जाएगा और Indira Gandhi के खिलाफ वर्डिक्ट आ गया। तो Allahabad High Court ने ये बोला कि जो Indira Gandhi ने चुनाव लड़ी है उसमें बहुत सारी माल प्रैक्टिसेस करी हैं Indira Gandhi ने, और Indira Gandhi की चुनाव को आ, मतलब इलीगल ठहरा दिया गया और ये बोला कि हाँ कि Indira Gandhi अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं रहेंगी। बट Indira Gandhi भी बहुत ज़्यादा एक्टिव थी और Indira Gandhi ने भी क्या करा, Indira Gandhi ने इस चीज़ को चैलेंज कर दिया Supreme Court में। बहुत ही प्रोएक्टिव रही वो इस केस में। तो Supreme Court में उन्होंने चैलेंज कर दिया। Supreme Court गर्मियों की छुट्टी में गया हुआ था, समर वेकेशंस पे गया हुआ था, और Supreme Court ने क्या करा कि Allahabad High Court के डिसीजंस के ऊपर रोक लगा दी। जब Indira Gandhi के मतलब डिसीजन के ऊपर रोक लगाई गई तो जयप्रकाश नारायण हो गया, raj narain हो गया, इस तरह के बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स जो बेसिकली Indira Gandhi के अगेंस्ट जा रहे थे, मोरारजी देसाई, इन सब लोगों ने काफ़ी प्रोटेस्ट वोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। मीनवाइल Indira Gandhi ने क्या करा, जब इनके खिलाफ डिसीजन आ चुका था ऑलरेडी Allahabad High Court का, तो Indira Gandhi ने Emergency को इम्पोज कर दिया, Emergency को इम्पोज कर दिया। और Indira Gandhi ने हाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट पास करा, थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट Indira Gandhi ने पास करी उस समय में। और ये अमेंडमेंट क्या थी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण अमेंडमेंट थी। हाँ, इस अमेंडमेंट से, थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट से Indira Gandhi ने एक आर्टिकल ऐड कर दिया हमारे संविधान में। आर्टिकल कौन सा था? आर्टिकल 392 ए, आर्टिकल तीन सौ बानवे ए ऐड करा गया संविधान में। इस आर्टिकल में Indira Gandhi ने स्पेसिफिकली मेंशन कर दिया कि प्रधानमंत्री की चुनाव को कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता, that the election of the Prime Minister and the speaker can not be challenged in any court of the country. मतलब कोई भी कोर्ट कभी भी प्रधानमंत्री की चुनाव में या स्पीकर की चुनाव में हस्तक्षेप नहीं कर सकती है। तो raj narain कौन सा चुप रहने वाले थे? raj narain ने अपने ही केस में, जिस केस में Indira Gandhi की इलेक्शन को इनवैलिडेट करार कर दिया गया था, इनवैलिडेशन कर दिया गया था इनकी चुनाव का, उसी केस में, उसी केस में raj narain जी ने थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट को भी चैलेंज करा। तो ये जो केस है Supreme Court का, हाँ, raj narain versus Indira Gandhi, this is more about the conflict between the government and the judiciary. क्योंकि यहाँ पे सरकार क्या कह रही थी, Indira Gandhi ये कह रही थी कि Supreme Court उनके कामकाज में हस्तक्षेप ना करे, उनकी इलेक्शन में हस्तक्षेप ना करे। तो उन्होंने Supreme Court के ऊपर जाने की कोशिश करी, कोर्ट के ऊपर जाने की कोशिश करी, ये वाला नया कानून लाके। तो बेटा raj narain versus Indira Gandhi case में Supreme Court ने Indira Gandhi को फटकार लगा दी। Indira Gandhi को ये बोला गया कि आपने ये जो अमेंडमेंट पास करा है ये बिल्कुल अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
ये बहुत ही ज़्यादा अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि ये बेसिक स्ट्रक्चर को वायलेट करता है और बेसिक स्ट्रक्चर का जो सिद्धांत है वो ऑलरेडी 1973 में आ ही चुका था केशवानंदा भारती केस में। आप Supreme Court की ताकत को, हाई कोर्ट की ताकत को, जुडिशरी की ताकत को नहीं रोक सकते और आपने जो चुनाव लड़ी है वो गलत तरीके से चुनाव लड़ी है और आपकी इलेक्शन जो है वो, वो वॉइड करार दे दी थी और आपने ये जो Emergency लगाई है, समझ गए, उसके बारे में एक अलग केस चल रहा था कि Indira Gandhi ने ये जो Emergency लगाई है, क्या ये Emergency सही तरीके से लगाई गई है कि नहीं गई है, उसका एक अलग केस चल रहा था। बट Indira Gandhi ने ये जो अमेंडमेंट पास करके Supreme Court को, हाई कोर्ट्स को रोकने की कोशिश करी, ये बिल्कुल गलत है। तो ये एक बहुत बड़ी आप कह सकते हैं जीत थी। तो ये बेटा क्वेश्चन इन्वॉल्व था सबसे important. The main question involve इस केस में was of the validity of clause 4 of the constitution 39th amendment act 1975। हाँ, यही था बेटा। इसमें कंटेंशन क्या था, लॉजिक क्या था जो Supreme Court देख रहा था। This clause in question not only wiped out the High Court judgment but also the election and law relating to it. तो ये बोल दिया गया था कि आप इलेक्शंस को, अ, उसका डिसीजन नहीं कर सकते, जुडिशियल रिव्यू वगैरह नहीं कर सकते, समझ गए। तो बट बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वाला जजमेंट था। तो इन्होंने the clause of the struck down of the court was struck down by the court on the ground that it violated free and fair elections. तो बेटा इसको स्ट्रक कर दिया। देखिए, जब भी सरकारें इस तरह का कुछ करने की कोशिश करती हैं, हमारी जुडिशरी फ्रंट फुट के ऊपर आती है, हमारी जुडिशरी सरकारों को रोकने की कोशिश करती है और हमारी जुडिशरी सरकारों को याद दिलाती है कि संविधान भी है और संविधान के कुछ मूल सिद्धांत भी हैं, एक बेसिक स्ट्रक्चर भी है जो बेसिकली आप उसको खराब नहीं कर सकते। तो ये बेटा आप ये कह सकते हैं कि इस केस ने स्पेसिफिकली अपहेल्ड किसको करा बेटा, Supreme Court की जुरिस्डिक्शन को, जुडिशियल रिव्यू को और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस को, प्लस रूल ऑफ लॉ को। तो ये एक महत्वपूर्ण केस है Supreme Court का, हाँ, जिससे उन्होंने सरकार जो अपनी ताकत को बढ़ाने की कोशिश कर रही थी उसको कहीं ना कहीं सीमित कर दिया और ये कहा कि प्रधानमंत्री जो है वो न्यायालय से ऊपर नहीं है। ठीक है, तो बेटा इस तरह के बहुत सारे केसेस हम डिस्कस कर, करते रहते हैं। एक और केस हम Emergency को लेकर भी डिस्कस करेंगे इसके बाद में, तो उस केस को भी जरूर देखिएगा। मैं Unacademy के ऊपर इंडियन पॉलिटी पढ़ाता हूँ, मैं Unacademy के ऊपर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ाता हूँ। अगर आप मेरे से पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं तो आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं G Rajput.
आप जब भी ये कोड यूज करेंगे आपको डिस्काउंट मिलेगा, जो भी Unacademy के ऊपर डिस्काउंट चल रहा होगा उस समय पे 30%, 20%, 40% जो भी डिस्काउंट चल रहा होगा, तो ये कोड यूज करने से आपको वो वाला डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए, this is all for the moment, bye bye, take care. और इस तरह के काफ़ी केसेस के ऊपर मैंने Supreme Court की जजमेंट्स के ऊपर बहुत सारे क्लासेस बनाए हैं, वो क्लासेस ज़रूर देखिएगा। Bye bye, take care.